नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोर्टिसोल हार्मोन की और इसके बारे में पूरी जानकारी आज मैं आप लोगों को दूंगा। कोर्टिसोल हार्मोन जो है आप लोगों को ज़्यादा भी नहीं करना है और कम भी नहीं करना है। इसका संतुलन आप लोग कैसे बनाए रखें वो भी बताऊंगा। साथ ही इसकी वजह से आप लोगों को हो सकती हैं बहुत सारी बीमारियां, जैसे कि इम्यून सिस्टम का कमज़ोर हो जाना, heart disease, high blood pressure, high blood sugar, digestive issues, nerve problem, anxiety, depression, headache. इसके कम या ज़्यादा होने से मतलब लेवल सही रहना चाहिए। और लेवल कैसे सही रहेगा, ये कैसे स्रावित होता है, ये हमारे खून में का इसका जो स्तर है वो कैसे बनता है और बढ़ता है, वो सारी बात हम लोग करेंगे। और ये कहाँ से स्रावित होता है, सबसे बड़ी बात होती है कि ये कहाँ से स्रावित होता है, इसके बारे में पूरी जानकारी। यह आपके शरीर का मुख्य तनाव हार्मोन है। सबसे पहले मैं बोल देता हूँ, अगर आप लोगों को ज़्यादा डिप्रेशन हो जाता है तो ये रिलीज़ होने लग जाता है, कम डिप्रेशन होता है तो इसका लेवल ठीक रहता है, लेकिन बहुत बार ये बहुत ज़्यादा लेवल भी कम हो जाता है। यह हमारे दिमाग के कुछ हिस्सों के साथ काम करता है, यानी कि आप लोगों के हाइपोथैलेमस के साथ काम करता है और आप लोगों की पिट्यूटरी ग्रंथि जो होती है उसके साथ काम करता है। उसके दोनों के साथ जो है अगर काम करता है तो हमारे मूड में परिवर्तन होता रहता है, हम खुश रहते हैं, दुखी रहते हैं वगैरह वगैरह। हमें डर लगने लगता है बहुत बार अगर ये ज़्यादा हो जाता है तो। आपकी किडनी के ऊपर की त्रिकोणी ग्रंथि यह हार्मोन बनाती है। जब किडनी आप लोग देख रहे होंगे डायग्राम में, उसकी एक त्रिकोणी ग्रंथि होती है किडनी के ऊपर, उसे ये हार्मोन बनता है एड्रेनलिन, जिसको हम लोग बोलते हैं एड्रेनलिन ग्लैंड, उससे ये हार्मोन जो है कोर्टिसोल निकलता है। यह हार्मोन हमारे शरीर के कुछ हिस्सों में अहम भूमिका निभा सकता है, जैसे कि आप लोगों का carbohydrate, फैट और प्रोटीन कैसे मैनेज होता है बॉडी के अंदर, उसको भी कंट्रोल करने का काम जो है ये हार्मोन करता है। आप लोगों की जो शरीर की आंतरिक सूजन है उसे कम करने में आप लोगों की हेल्प कर सकता है और ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है, यानी कि उसका नियंत्रण करता है, और ब्लड शुगर को भी रेगुलेट करता है। साथ ही आप लोगों के सोने से उठने की जो साइकिल है उसको भी कंट्रोल करने में आप लोगों की हेल्प कर सकता है कोर्टिसोल। साथ ही ये भी करता है कि आप लोगों के शरीर के अंदर इतनी एनर्जी देता है जिससे आप लोगों को स्ट्रेस को आप लोग मैनेज कर सकें। तो कॉर्टिसोल हार्मोन जो है आप लोगों के लिए इतना अहम है कि इसे समझना आप लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी है और हेल्थ पॉइंट से आप लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिनको तनाव ज़्यादा होता है, जिनको डिप्रेशन रहती है, टेंशन रहती है, स्ट्रेस रहता है। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, कोर्टिसोल हार्मोन कैसे काम करता है। आपका हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्रंथि दोनों आपके मस्तिष्क में स्थित होती हैं। यह समझ सकते हैं कि आपके रक्त में कोर्टिसोल का स्तर सही है या नहीं। यदि स्तर बहुत कम है तो आपका मस्तिष्क कोर्टिसोल के लेवल को सही करता है। तो मस्तिष्क होता है वो सिग्नल सेंड करता है, जिससे आप लोगों का कोर्टिसोल हार्मोन जो है ब्लड में सही होने लगता है। आपकी एड्रेनल जो ग्लैंड होती है इन सिग्नल को ग्रहण करती है और नए कोर्टिसोल को बनाना शुरू कर देती है।
कोर्टिसोल रिसेप्टर्स कौन कौन होते हैं जो कोर्टिसोल को ग्रहण करते हैं, जिससे हमारा शरीर प्रभावित हो जाता है, जो आपके शरीर में अधिकांश कोशिकाओं में होते हैं। ये रिसेप्टर्स जो होते हैं ये अधिकांश कोशिका हर एक सेल में होते हैं। विभिन्न तरीकों से कोर्टिसोल हार्मोन प्राप्त करते हैं और उनका उपयोग करते हैं। आपकी ज़रूरतें हर दिन अलग अलग होती हैं। उदाहरण के लिए जब हमारा शरीर हाई अलर्ट पर होता है, यानी कि कोई डिजीज़ हो जाती है, जैसे कि वायरस ही मान लीजिए, कोविड वायरस ही हो गया, तो कोर्टिसोल रास्ते में आने वाले जितने भी कार्य होते हैं उनको बंद कर देता है। ठीक है, जैसे कि आप लोगों की पाचन शक्ति को कमज़ोर कर देना, या प्रजनन प्रणाली जो है उसको कमज़ोर कर देना, प्रतिरक्षा प्रणाली यानी कि इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर देना, आपकी जो ग्रोथ है उसको कम कर देना, तो ये सभी जो है कोर्टिसोल हार्मोन की वजह से प्रभावित होने लगते हैं, क्योंकि आप लोगों को हाई अलर्ट दिया जाता है। आप लोगों के शरीर में कुछ न कुछ जो है खराबी आने की वजह से ये हार्मोन जो है इन सभी को बंद करने की या एक बार के लिए टेम्परेरी ब्लॉक कर देता है। कभी-कभी आपके कोर्टिसोल का स्तर खराब हो सकता है। ये खराब कब होता है? अत्यधिक तनाव। अगर आप लोगों को अत्यधिक तनाव है, खतरा बीत जाने के बाद, अगर तनाव बीत गया या हम लोगों को कोई डिजीज़ है उसकी वजह से अगर खतरा वो बीत चुका है, आप लोगों को कोविड जो है वो जा चुका है, तो खतरा बीत जाने के बाद आपके कोर्टिसोल का स्तर शांत हो जाना चाहिए। आपका हृदय, रक्तचाप और शरीर की अन्य प्रणालियां वापस सामान्य रूप से हो जाएंगी। लेकिन क्या अगर आप लगातार तनाव में हैं और अलार्म बटन चालू ही है, आप लोगों के खतरे की घंटी आप लोगों के शरीर में चली ही रही है, तो ये आपके शरीर के सबसे महत्वपूर्ण कार्यों को पटरी से उतार देगा। इससे कई स्वास्थ्य समस्याएं भी पैदा हो सकती है, जिसमें शामिल है चिंता और अवसाद, सिर दर्द, दिल की बीमारी, मेमोरी और कंसंट्रेशन प्रॉब्लम, पाचन की समस्या, नींद न आना और वार, भार बढ़ जाना। तो बहुत बार आप लोगों ने सुना ही होगा कि कोर्टिसोल का स्तर जो है वो ज़्यादा हो जाने की वजह से वेट गेन होने लगता है, पाचन की क्रियाएं बढ़ने लगती हैं, मतलब कहने का मतलब है इंडाइजेशन प्रॉब्लम होने लगती है, दिल की बीमारी बढ़ने लगती है। तो ये जो है जब आप लोग अत्यधिक तनाव लेंगे तो इसका स्तर जो है वो अत्यधिक बढ़ने लगता है। तो इस बात पर आप लोगों को फोकस करना चाहिए कि आप लोगों को शरीर के अन्य अंग जो है वो इसकी वजह से प्रभावित होते हैं, तो आप लोगों को तनाव नहीं लेना है। यह हार्मोन का अत्यधिक बनना, अगर आप लोगों के शरीर में अत्यधिक बन रहा है तो भी आप लोगों के लिए बेकार है। आपके एड्रेनल ग्लैंड में एक नोडल या मस्तिष्क की पिट्यूटरी ग्रंथि जो होती है उसमें एक ट्यूमर आपके शरीर को बहुत अधिक आपके शरीर में बहुत अधिक कोर्टिसोल बनाने के लिए ट्रिगर कर सकता है। कहने का मतलब है कि अगर आप लोगों की पिट्यूटरी ग्रंथि के अंदर कोई ट्यूमर हो गया तो ये आप लोगों का कोर्टिसोल का स्तर जो है वो बहुत अधिक हो जाएगा। यह कुशिंग सिंड्रोम कहलाता है। ठीक है, इसे तेज़ी से वजन बढ़ना, इसकी वजह से क्या हो सकता है, तेज़ी से वजन बढ़ेगा आप लोगों का, त्वचा पर आसानी से चोट लग जाना, यानी कि आप लोगों को इचिंग जैसी प्रॉब्लम है, त्वचा छिलने लगेगी ऊपर से, रैशेस वगैरह से होने लगेंगे, मांसपेशियों में कमजोरी आने लगेगी, मधुमेह और अन्य कई स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं, आप लोग कमजोरी महसूस करेंगे। तो ये चीज़ें जो है आप लोगों को फेस करने में मिलेगी अगर यह हार्मोन ज़्यादा बढ़ने लगता है तो। इस हार्मोन का बहुत कम बनना, अगर शरीर में बहुत कम बनता है यह हार्मोन, तो आपके शरीर में जो हार्मोन का पर्याप्त उत्पादन नहीं करता है तो इसे एडिशन बीमारी कहते हैं। इस रोग में विभिन्न प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं। आपकी त्वचा में परिवर्तन जैसे कि निशान, हर समय थके थके से रहना, मांसपेशियों की कमजोरी जो बदतर होती जाती है, दस्त, मतली, उल्टी, भूख और वजन में कमी और कम रक्त दबाव, ये भी आप लोगों में फेस करने को मिल सकते हैं। तो इसका एक लेवल पर सही होना ही आप लोगों में जो है आ, सही बना रहता है। तो अब बात करते हैं कि ये सही कैसे बना रहे। सही बनने के लिए आप लोगों को स्ट्रेस छोड़ना होगा, आप लोगों को योगासन करने होंगे, जो आप लोग सुबह उठकर योग करते हैं, आप लोगों को एक अच्छा एनवायरनमेंट आप लोगों के साइड में क्रिएट करना होगा, अच्छा भोजन आप लोगों को खाना होगा। तो अगर आप लोग ये सभी चीज़ें करेंगे तो आप लोगों का ये कोर्टिसोल हार्मोन सही रहेगा, लेकिन अगर आप लोग नहीं करेंगे तो आप लोगों का ये लेवल बिगड़ता जाएगा। और मेरी मानिए तो आप लोगों का एक एनवायरनमेंट भी अगर आप लोग सही कर लेते हैं कि आप लोगों को कोई दूसरी वजह से चिंता ना हो, टेंशन ना हो, स्ट्रेस ना हो, तो भी आप लोगों का लेवल जो है एक एज तक आप लोगों का सही रह सकता है। तो अच्छे रहिए, हेल्दी रहिए, पूरी जानकारी के साथ रहिए, हम यही चाहते हैं आप लोगों के साथ। आज के लिए इतना ही। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा किसी दूसरे के लिए, या आप लोग इसको लाइक कर सकते हैं अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो। धन्यवाद।